अस्सलाम अलेकुम, वेल्कम तो माई चैनल, मेरा नाम है जनील, तो आज में आप लोगों को बनाना सिखारें बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी सूजी की फिंगर चिप्स, जो बहुत ही मज़ेगी बनती है, तो इसके लिए हमें जो चीजे चाहिए, यहां भी मैंने एक पानी लिए, आप जितनी सूजी ने आप उतना ही पानी ले और एक चमच नमक लिए, अगर आप चाहें तो आप इसमें आप अपने पसंद के भी मिसाले डाल सकते हैं, लेकिन मैं सिंपल ही बना रही हूँ, मैंने पैन को चुले पे गरम होने के लिए रख दिया, अब हम इ अब हम इसके इंदर नमक डाल देंगे, और सूजी डाल देंगे, और इसे पकाएंगे कि साथ चिपकना बंद हो जए, ये देखें सारी सूजी कठी होना शुरू हो गई है, हम इसे मजीद 2-3 मिल तक और पकाएंगे, सूजी हमारी पक गई है, अब हम इसे तकर लगा के रख देंगे, और फिर बाद में इसे गूण लेंगे, चुला मैंने बंद कर दिया, हम इसे इसी तरह 10 मिन तक लेने देंगे और बाद में गूण लेंगे, दस पीट हो गए हैं अब मैं सूजी को बड़े बरतन में निकाल लूँगी और इसे अच्छे तरीके से गून लूँगी यह भी गर्म है तो हम इसे अहतियाद से गून देंगे मैंने इसे अच्छे तरीके से गून दा है अब मैं इसके अपर थोड़ा सा गीर लगाएंगे और इसे फिर से गून लेंगे मैंने इसे गून लिया है अब हम इसके दो पेड़े बना के इसे बेल लेंगे अब हम इसे बेल लेंगे हम थोड़ा सा गीर लगाएंगे और इसे बेल लेंगे मैंने इसे इतना मोटा बेल ली है अब हम इसके किनारे काट देंगे मैंने इसके किनारे काट ली है अब हम इसे चिप्सकी शेप देंगे देखे मैंने इसे काट लिया है अब हम इसे सेंटर से भी काट के इसके स्लाइस जो है वह छोटे कर लेंगे और इसे प्लेट में रखते जाएंगे और इसी तरह हम सारे बना लेंगे मैंने सारे सूजी के फिंगर चिप्स बना के त्यार कर लिये अब हम इने फ्राइ कर लेंगे फ्राइ बैर में मैंने गी करम होने के लिए रख दिया था अब हम इसमें एके करके सूजी के फिंगर चिप्स डालते जाएंगे आपने फिंगर चिप्स ठंडे घी में नहीं डाल लें जब आपका घी करब हो जाए तो आप तब फिंगर चिप्स डाले इसे हमने गोल्डेन कलर आने तक पकाना है चिप्स हमाने फ्राय हो गई है अब हम इने निकाल लेंगे एक प्लेट में देखें देखने में ही कितनी क्रिस्पी लग रही है अब वाज से भी आपको पता लगी गया होगा कि यह कितनी क्रिस्पी है यह देखें इसी तरह हम सारी फ्राय कर लेंगे त्यार है पर बहुत ही मज़े की सूजी की फिंगर चिप्स आपको देखने में लग रहे हैं कि यह सूजी की फिंगर चिप्स है देखें कितनी क्रिस्पी है यह देखें यह बाहिर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है आपको तो कैसे लगी आपको हमारी यह रेसिपी अगर आपको हमारी यह रेसिपी अच्छ लगी हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को करें ताके मेरे आने वारी हर डिलीशिस रेस्पी आपके पास सबसे पहरे पहुंचे तो इसके साथ इजायत चाहती हूं कुदा आफीज